नमस्कार दोस्तों, मैं Abhishek Patel ReEducation IAS academy पर आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, इतने कम समय में आप लोगों ने हमारे इस टेस्ट सीरीज पर इतना विश्वास दिखाया, इसके लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद। और हमारी पूरी टीम आपसे वादा करती है कि आने वाले समय में आपको और भी अच्छे अच्छे टेस्ट, टेस्ट देने को मिलेंगे। और जो दोस्त आज हमसे नए जुड़ रहे हैं उनसे मैं कहना चाहूँगा, यदि आप टेलीग्राम पर किसी ऐसे ग्रुप की तलाश कर रहे हैं जहाँ पर सभी विषय के टेस्ट प्रतिदिन टॉपिक वाइज हो, तो आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। हमारा ReEducation IAS academy का टेलीग्राम ग्रुप टेलीग्राम पर मौजूद है, जहां पर सोमवार से शनिवार तक शाम चार बजे आप लोगों का विषयवार टॉपिक वाइज टेस्ट होता है और टेस्ट के तुरंत बाद उस टेस्ट की एक विस्तृत व्याख्या आपको वीडियो के माध्यम से दे दी जाती है। तो यदि आप टेस्ट देने के इच्छुक हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में टेस्ट का वो टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया गया है, आप उससे जुड़ के आप प्रतिदिन शाम चार बजे टेस्ट दें। तो चलिए आज के टेस्ट की विस्तृत व्याख्या करते हैं। हमारा पहला प्रश्न है कि सौम्यता ही नारी का सच्चा डॉट डॉट है। ठीक है, ये प्रश्न यूपीएसआई के एग्जाम में आ चुका है। ठीक है, ये जो पूरा जो पेपर है ये यूपीएसआई के किसी ना किसी दिन या किसी ना किसी स्लैब में आया हुआ पेपर है। चालीस प्रश्न पूछे जाते हैं यूपीएसआई में हिंदी के। उन चालीस में से मैं जो बढ़िया अच्छे पच्चीस क्वेश्चन होते हैं मैं उनको वहाँ से लेता हूँ और वही आपको टेस्ट में देता हूँ और उसकी विस्तृत व्याख्या करता हूँ, जिससे आपको ये पता चले कि यूपीएसआई में कौन सा पैटर्न चल रहा है। ठीक है, तो पहला प्रश्न है कि सौम्यता ही नारी का सच्चा डॉट डॉट है, तो यहाँ इसका आंसर होगा श्रृंगार। यहाँ पे श्रृंगार जो लिखा गया है इसको मैंने जानबूझ के गलत लिखा, क्योंकि श्रृंगार का सही वर्तनी पूछी जाती है। तो श्रृंगार की अगर सही वर्तनी अगर हम बात करें तो ये होता है, ठीक है, यहाँ श्रृंग, यहाँ एक बिंदी होगा, फिर गार, ठीक है, यहाँ वाला ये ये नहीं होता, ठीक है, ये चीज़ इसमें नहीं होती, ठीक, तो श्रृंगार इसका सही ऑप्शन हो उत्तर हो जाएगा। अगला हमारा प्रश्न है कि निम्न वाक्य में से किस भाग में त्रुटि है। ठीक है, निम्न वाक्य में किस भाग में त्रुटि है। कुछ दरबारी बीरबल को मुसीबत में फांसने के तरीके सोचते रहते थे, तो मुसीबत नहीं होता, मुसीबत होता है। ठीक है, तो बीरबल को मुसीबत ये गलत है, सा पे बड़ी ई की मात्रा आपका होना चाहिए यहाँ पे। ठीक है, तो आप देखिए कितनी छोटी छोटी त्रुटि देता है। यदि आप जल्दबाजी में पढ़ेंगे तो मुसीबत का आप मुसीबत पढ़ लेंगे और आप सही उत्तर का चयन नहीं कर पाएंगे। इसलिए पेपर देते समय आप पूरा आराम से पढ़िए। ठीक है, चारु चंद्र की चंचल किरणें खेल रही हैं जल थल में, दोहे में चा और ला की आवृत्ति हुई है और कौन सा अलंकार है। ठीक है, ये पूछ रहा है कि यहाँ पे आपका कौन सा अलंकार है? तो आप देख रहे हैं चा वर्ण की आवृत्ति कई बार हो रही है, तो यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा? अनुप्रास अलंकार, ठीक है, अनुप्रास अलंकार। हमने आपको इससे पहले वाले वीडियो में बताया था अनुप्रास अलंकार के कितने भेद होते हैं, पांच भेद होते हैं, ठीक है। अनुप्रास अलंकार के पांच भेद होते हैं। जैसे पहला हो गया आपका छेका अनुप्रास। छेका अनुप्रास में होता है एक वर्ण की आवृत्ति एक बार हो जाए, जैसे रहीमन रहिला की भली, तो रा की आवृत्ति एक बार रहीमन में, एक बार रहिला में हो गई, तो ये हमारा हो गया छेका अनुप्रास। दूसरा होता है इसका वृत्त्यानुप्रास, जहां एक से अधिक बार आवृत्त हो, ठीक है, जैसे तरन तनुजा तट तमाल तरुअर वह छाए, तो यहाँ पे ता की आवृत्ति क्या है, कई बार हो रही है, तो यहाँ पे वृत्त्यानुप्रास हो गया। और इसमें देखें चारु चंद्र की चंचल किरणें तो खेल रही हैं जल थल में, तो यहाँ भी कौन सा अलंकार है, अनुप्रास का जो एक भाग है वृत्त्यानुप्रास, तो यहाँ पे वृत्त्यानुप्रास अलंकार है। तीसरा अगर है लाटा अनुप्रास, लाटा में क्या होता है, पूरा वाक्य ही कई बार आ जाता है, जैसे हमको लिखे हैं कहाँ, हमको लिखे हैं कहाँ, हमको लिखे हैं कहाँ, कहन सब सखिया लगी, तो इसमें क्या है, हमको लिखे हैं कहाँ कई बार आ रहा है पूरे वाक्य में, तो यहाँ पे क्या हो गया, लाटा अनुप्रास। श्रुत्या का क्या होता है, यहाँ पे अंतिम पद जो होता है, अंतिम वर्ण जो होता है वो कई बार आता है, जैसे कहत नटत रीझत खिजत मिलत खिलत लजियात, तो ता वर्ण क्या हो रहा है, कई बार आ रहा है, लेकिन ताप कहाँ पहले नहीं आया, तरिंद तनुजा तट तमाल पहले आ रहा है, लेकिन इसमें श्रुत्या में बाद में आता है, ठीक है। और अंत्या में क्या होता है, जो तुक होता है, अंत्यानुप्रास को तुक अलंकार भी कहा जाता है, जो तुक होता है वो समान होता है, जैसे नाथ शंभु धनु भंजन हारा हुई है कोई एक दास तुम्हारा, तो भंजन हारा तुम्हारा में हारा क्या है, दोनों में आखिरी तुक क्या है, समान है, इसे तुक अलंकार भी कहा जाता है। हमारा अगला प्रश्न है कि दिए गए विकल्पों में से स्त्रीलिंग शब्द कौन सा है, तो स्त्रीलिंग यहाँ पे क्या है, प्रकृत है, ठीक है, बाकी सबके सब क्या है, पुल्लिंग है। इस प्राकृत क्या है, एक स्त्रीलिंग शब्द है। अगला हमारा प्रश्न है, मधुशाला के रचनाकार कौन है, ठीक है, मधुशाला, ठीक है, मधुशाला के रचनाकार कौन है, हरिवंश राय बच्चन जी, ठीक है, मधुशाला के रचनाकार हमारे हैं हरिवंश राय बच्चन जी। अगर हम यहाँ पे और देखें तो इसमें सुमित्रा नंदन पंत क्या है, सुमित्रा नंदन पंत बहुत ही ख्याति प्राप्त लेखक थे, इनको पद्म भूषण, ज्ञानपीठ और साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिल चुके हैं। अगर इनकी रचनाएं देखें तो बीड़ा, पल्लो, चिदम्बरा, ठीक है, काला और बूढ़ा चांद, ठीक है, युगबाणी, ये सुमित्रानंदन पंत की अच्छी रचनाओं में से शुमार हैं। दूसरा सूरदास, सूरदास की जो रचनाएं हैं ये भक्ति काल के कवि हैं। सूरदास की रचनाएं हैं नल दमयंती, सूर सरावली, सूर सागर और साहित्य लहरी। तो ये इतनी बातें आप सूरदास के लिए याद रखना, ठीक है। महादेवी वर्मा की दो रचनाएं आप जरूर याद रखना। पहली रचना हो गई यामा, ठीक है, और दूसरी इनकी रचना हो गई नीरजा। नीरजा के लिए इनको सक्सेरिया पुरस्कार दिया गया था और यामा के लिए इनको ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया गया था, ठीक है।
इनकी और रचनाएं हैं, रसिम है, सप्तबाड़ी है, ठीक है, संध्या गीत है, ये सब भी महादेवी वर्मा की रचनाएं हैं। सुमित्रा नंदन पंत और महादेवी वर्मा कौन है? ये छायावादी युग के कवि हैं, ठीक है, ये दोनों कौन है? छायावादी युग के कवि हैं। अगला प्रश्न हमारा है, चा वर्ग ध्वनियां किस वर्ग में आती हैं? ठीक है, चा वर्ग की अगर हम बात करें तो जैसे का, खा, गा, घा, ये किस में आते हैं? कंठ में, ठीक है, कंठ ध्वनियां हैं। फिर चा, छा, जा, झा, ये किस में आती हैं? कंठ से आगे आप तालव्य में। ये कौन सी ध्वनियां हैं? तालव्य की ध्वनियां, ठीक है, तालव्य की ध्वनियां। का, खा, गा, घा, अंगा कंठ की, चा, छा, जा, झा, इया तालव्य की, ठीक है। अगर और चाचा तथा दा धा ना, ठीक है, का खा गा गा अंगा चा छा जा इया टाठा डाढ़ा ड़ा, ये मूर्धन्य की हैं, ठीक है। और ता था दा धा ना ये दंत की हैं, पाफा बाबा मा ये ये होष्ट की हैं। तो कंठ से आप होठ की तरफ आएंगे तो का से आप का खा गा गा अंगा कंठ और चछा जा जा इया आपका हो जाएगा तालव्य, टाठा डाढ़ा ड़ा ये मूर्धन्य, ठीक है। और इसी प्रकार और ता था दा धा ना ये हो जाएगा दंत, और आपका पाफा बाबा मा ये आपका हो जाएगा होष्ट, ठीक है। आप ये सब याद रखिएगा, इसमें कुछ वो भी हैं और भी जो स्वर वाले हैं तो उनको भी किसी दिन हम चर्चा कर लेंगे। भूडोल का अर्थ क्या होता है? भूडोल का हमारा अर्थ होता है जलजला, ठीक है। भूडोल का हमारा क्या अर्थ होता है? जलजला, ठीक है। अगला हमारा प्रश्न है, अगला प्रश्न में चरण कमल बंदो हरिराई, ठीक है, चरण कमल बंदो हरिराई, कमल शब्द कौन सा अलंकार दर्शा रहा है? ठीक है, यहाँ पे चरण और कमल में कोई भेद नहीं है, ठीक है, चरण और कमल में कोई भेद नहीं है, इसलिए यहाँ पे रूपक अलंकार है, ठीक है। यहाँ पे चरण को कमल बता दिया गया, ठीक है, चरण को सीधे कमल बता दिया गया है, इनसे तुलना नहीं की गई है, ठीक है। जैसे कहा जाए सीता जी का मुख चंद्रमा के समान है, तो यहाँ क्या मुख की तुलना चंद्रमा से की जा रही है, ठीक है। और अगर तुलना की जाएगी तो वहाँ पे क्या होगा? उपमेय होगा, उपमान होगा, ठीक है, वाचक शब्द होगा, साधारण धर्म होगा। लेकिन यदि वाचक शब्द नहीं है किसी भी ऐसे शब्द में, कोई ऐसी पंक्ति जिसमें वाचक शब्द नहीं है, चरण कमल बंदो हर्राई में वाचक शब्द है ही नहीं, ठीक है, तो यहाँ पे कौन सा अलंकार हो जाएगा आपका? रूपक अलंकार, ठीक है, यहाँ पे आपका रूपक हो जाएगा। अगर वाचक शब्द होता तो उपमा अलंकार हो जाएगा, ठीक है। उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा, ये सब क्या है? ये सब के सब क्या है? ये अर्थालंकार के भेद हैं, ठीक है। अनुप्रास, यमक, श्लेष, ये सब किसके भाग हैं? ये सब शब्दालंकार के भाग हैं। आप ये सब याद रखना, ठीक है, परीक्षा में पूछे जाएंगे किसी भी प्रकार से। दिए गए विकल्पों में से सही का चयन करें करके रिक्त स्थान भरें, ठीक है। मैं अध्यक्ष डॉट डॉट अपने निर्णय पर पुनर्विचार करने डॉट डॉट निवेदन करता हूँ। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा मैं अध्यक्ष को, पहले लगेगा को, अपने निर्णय पर पुनर्विचार करने का, तो दूसरा ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। आपसे निवेदन है दोस्तों कि आप वीडियो को पूरा देखिएगा, ठीक है, और अपने तक ना रखिएगा, अपने दोस्तों में भी शेयर करिएगा और वीडियो को लाइक करिएगा। अगर नहीं पसंद आए डिसलाइक करिएगा, लेकिन एक कमेंट डाल दीजिएगा कि यहाँ किस वजह से किए हैं, जिससे हमें ये पता चले कि हमारे अंदर क्या त्रुटि है और हम उसको दूर कर सकें, ठीक है। तो आप वीडियो को पूरा देखिए और शेयर कीजिए, जिससे और भी लोग इससे लाभान्वित हों और हमारा भी चक्का चलता रहे। आने वाले क्षण, आने वाला क्षण लाल नज़र आता है, ठीक है, आने वाला क्षण लाल नज़र आता है, तो क्षण इसमें कौन सा वचन है, एक वचन है, बहुवचन कौन सा है? तो यहाँ पे क्षण क्या है आपका, एक वचन है, ठीक है, एक वचन, सदैव एक वचन नहीं है। सदैव एक वचन का मतलब हो जाता है कि ये सदैव एक ही वचन में होगा, इसका बहुवचन नहीं होगा। जैसे हर कोई, हर कोई जहाँ भी प्रयोग होगा हमेशा एक वचन में प्रयोग होगा, ठीक है, सदैव एक वचन प्रयोग होगा, ठीक है, इसका बहुवचन नहीं बनाया जा सकता। तो उसी प्रकार क्या है, क्षण क्या है, एक वचन है, इसका बहुवचन भी बन सकता है, तो इसको सदैव एक वचन नहीं लगा के एक वचन इसका आंसर लगाएंगे, ठीक है। आई ऐसी अद्भुत बेला, ना रो सका ना बिहस सका, ठीक है, ये क्या है, विरोधाभास है, ठीक है। एक ऐसे क्षण की बात की जा रही है, उस समय आदमी ना रो सके ना बिहस सके, मतलब ना रो सका ना ही वो हंस सका, तो ये क्या भी एक विरोधाभास है, तो यहाँ तो विरोधाभास अलंकार हो जाएगा। बाकी अनुप्रास अलंकार के पांच भेद होते हैं, मैंने आपको बता दिए, ठीक है, आप याद रखिएगा। अगला हमारा प्रश्न है, अंगार सिर पर धर लेना, दिए गए विकल्पों में से मुहावरे का सही अर्थ का चयन कीजिए, ठीक है। अंगार सर पे धर लेना का मतलब ये हो जाता है कि कठिन विपत्ति सहना, ठीक है। अंगार सर पे रख लेना मतलब कठिन विपत्ति सहना। अंगारा क्या होता है, लाल होता है, जल आपको जला देगा, तो विपत्ति भी क्या होती है, आपको जलाती ही तो है। तो अंगार सिर पर धर लेना का होता है कठिन विपत्ति सहना, ठीक है, ये ऑप्शन आपका सही जाएगा। तो आप देख रहे हैं कि यूपीएसआई में कोई बहुत ज़्यादा टफ क्वेश्चन हिंदी के नहीं आते, हिंदी के क्वेश्चन आसान ही है, लेकिन आपको सभी दस बारह जो इसने सब्जेक्ट टॉपिक निर्धारित किए आपको सब पढ़ने पड़ेंगे, तभी आप जाके अच्छे नंबर गेन कर पाएंगे। आप वहाँ पढ़ा करिए और यहाँ के बराबर टेस्ट दिया करिए, आपकी तैयारी एक उच्च स्तर पर पहुँच जाएगी। और हम जो भी प्रश्न डालते हैं उसको ये सोच समझ के डालते हैं कि इससे संबंधित और क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है हमारा, सजना है मुझे सजना के लिए मैं किस अलंकार, यहाँ मैं होना चाहिए, किस अलंकार का प्रयोग हुआ। देखिए अलंकार से आप देख रहे हैं चार से पाँच क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है, चार क्वेश्चन मिनिमम आ रहे हैं।
आपका काल, भूतकाल, भविष्यकाल, इससे क्वेश्चन आ रहे हैं। मुहावरे, लोकोक्तियाँ से चार क्वेश्चन आ रहे हैं। लेखक, उनकी कृतियाँ, इससे चार क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है। तीन क्वेश्चन आता है कि एक एक आपको पैसेज दे देगा, उससे क्वेश्चन आ रहा है। तो आप सभी टॉपिक को लेके चलते रहिए, आप अच्छे नंबर पाएंगे, ठीक है। सजना है मुझे, सजना के लिए मैं किस अलंकार का प्रयोग हुआ है, तो आप यहाँ देख रहे हैं कि दो बार सजना शब्द का प्रयोग हुआ है। एक बार सजना का अर्थ क्या है, सजना श्रृंगार करना, और दूसरे सजना का अर्थ क्या है, पिया पत की बात की जा रही है। तो यहाँ पे कौन सा अलंकार हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पे आपका हो जाएगा यमक अलंकार। देखिए, जब श्लेष अलंकार हो जाता तो श्लेष में आपने देखा है कि एक ही शब्द में कई अर्थ चिपके होते हैं, ठीक है, एक ही अर्थ में क्या कई अर्थ चिपके होते हैं। जैसे अगर श्लेष अलंकार की अगर हम बात करें तो इसमें आपका एग्जाम्पल हो जाएगा, चरण धरत चिंता करत चितवन चारों ओर, सुबरन को खोजत फिरत कभी बेविचारी चोर। तो यहाँ सोने का अर्थ अलग अलग तरीके से अलग है, ठीक है। कभी सु-, सुबरन का अर्थ निकाल रहा है क्या, सुंदर वर्ण, ठीक है। जो व्यभिचारी व्यक्ति है तो सुबरन का अर्थ निकाल रहा है सुंदर स्त्री, ठीक है। और चोर सुबरन का अर्थ सोना निकाल रहा है। तो सुबरन एक बार लिखा गया, लेकिन सुबरन के कई अर्थ निकल रहे हैं। तो यहाँ पे क्या होगा, श्लेष अलंकार, ठीक है, एक ही शब्द में कई अर्थ चिपके हुए हैं। लेकिन यमक में ऐसा नहीं होता, यमक में एक ही शब्द दो बार तीन बार आएगा, लेकिन जितनी बार आएगा उसका अर्थ अलग अलग होगा, ठीक है। यहाँ पे एक बार सजना का अर्थ क्या है, श्रृंगार करना। श्रृंगार की वर्तनी आप याद रखिएगा, वहां से प्रश्न पूछे जाते हैं। और दूसरा जो सजना का अर्थ है वो पति का अर्थ है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका कौन सा अलंकार हो जाएगा, यमक अलंकार, ठीक है, आप याद रखें। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे अनुप्रास, यमक, ठीक है, श्लेष, ठीक है, ये सब क्या है, ये सब शब्द अलंकार के भेद हैं, ठीक है। अनुप्रास अलंकार, यमक अलंकार, श्लेष अलंकार, वक्रोक्ति अलंकार, ठीक है, वक्रोक्ति अलंकार हो गया आपका, पुनरोक्ति अलंकार, ये सब ये सब शब्द अलंकार के भेद हैं, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है कि वसुधा शब्द का अर्थ बताइए। वसुधा का अर्थ क्या होता है, धरती होता है, ठीक है, वसुधा का अर्थ धरती होता है, ठीक है। अगला हमारा प्रश्न है कि समाचार का बहुवचन दिए गए विकल्पों में से कौन सा है। समाचार का जो बहुवचन होता है वो होता है समाचार, ठीक है। कहने का मतलब ये हो गया समाचार का एक वचन भी समाचार होता है, समाचार का बहुवचन भी समाचार ही होता है, ठीक है। समाचारों, समाचार पत्रिका, ये सब कुछ नहीं होता, ठीक है, याद रखिए। यदि आप यूपीएसआई की तैयारी कर रहे हैं, ये सोच रहे हैं कि मुझे संविधान और राज्य व्यवस्था ऐसी पढ़नी है जो अवधारणात्मक प्रश्नों को हल कर दे, तो आप हमारे ReEducation IAS academy के के जो यूट्यूब चैनल है उस पर आइए, पूरा संविधान अवधारणात्मक रूप से वहाँ पढ़ा के ख़त्म कर दिया गया है, ठीक है। आप वहाँ आके बराबर पढ़ सकते हैं, पीडीएफ नोट्स भी आपको मिल जाएगा, आपको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो आप वहाँ से संविधान एवं राज्य व्यवस्था पढ़ सकते हैं और यहाँ पे टेस्ट दे सकते हैं। हमारा अगला प्रश्न है कि सतसई के लेखक कौन हैं, ठीक है। सतसई के लेखक कौन है? बिहारी लाल, ठीक है। बिहारी लाल सतसई के लेखक हैं। अगर हरिवंश राय बच्चन की बात करें, हरिवंश राय बच्चन को हालावाद, ठीक है, हालावाद का जनक भी माना जाता है, ठीक है। हरिवंश राय बच्चन को हालावाद का जनक माना जाता है। इनकी जो मुख्य रचनाएं हैं, इनकी मधुकलश, मधुबाला, ठीक है, निशा, निमंत्रण, ये सब क्या है, ये सब के सब क्या हैं, हरिवंश राय बच्चन की रचनाएं हैं, ठीक है। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं कि अरण रोदन मुहावरे का अर्थ स्पष्ट कीजिए। अरण रोदन क्या होता है, ठीक है। अरण रोदन का अर्थ ये होता है विरह गीत, ठीक है, विरह गीत होता है अरण रोदन, हमारा ये ऑप्शन सही हो जाएगा। यहाँ गलत ऑप्शन पे टिक लग गया, ठीक है, निरर्थक नहीं होता। अरण रोदन का जो अर्थ होता है आपका होता है विरह गीत। तो आप इसको टेस्ट में अगर गलत हो गया आपका तो उसको सही कर लीजिए, विरह गीत इसका होता है निरर्थक, गलत ऑप्शन पर टिक लग गया, ठीक है। कभी कभार ह्यूमन एरर है, हो जाता है। राम राज्य में भी प्रजा दुखी थी, ठीक है, राम राज्य में भी प्रजा दुखी थी, तो यहाँ पे प्रजा का बहुवचन क्या होगा, तो प्रजा का भी बहुवचन प्रजा होता है। इससे पहले हमने देखा है कि समाचार का भी बहुवचन क्या था, समाचार था। उसी प्रकार प्रजा का बहुवचन क्या होगा, प्रजा ही होगा, ठीक है। इनका एक वचन बहुवचन नहीं होता, एक ही शब्द में उपयोग होता है। सुयस का पर्याय बताइए। सुयस का पर्याय क्या होता है, उसका पर्याय होता है सुकीर्ति, ठीक है, सुकीर्ति सुयस का, ठीक है। पर्याय का तो पर्यायवाची पूछ रहा है, तो सुकीर्ति आपका इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि मैला आंचल के रचनाकार कौन है, ठीक है, मैला आंचल के रचनाकार कौन है, तो मैला आंचल के रचनाकार फणीश्वर नाथ है, ठीक है। मैला आंचल के रचनाकार कौन है, फणीश्वर नाथ, ठीक है। इनको सर्वश्रेष्ठ आंचलिक उपन्यास के रूप में ख्याति प्राप्त है, ठीक है। इनको सर्वश्रेष्ठ आंचलिक उपन्यास लिखने की ख्याति प्राप्त है, ठीक है। तो ये हो जाएगा मैला आंचल के, याद रखें फणीश्वर नाथ, ठीक है। रामधारी सिंह दिनकर की बात करें कि इनकी महत्वपूर्ण रचना क्या है, उर्वशी है, कुरुक्षेत्र है, हुंकार है, रेणुका है, ठीक है। ये सब रामधारी सिंह दिनकर की महत्वपूर्ण रचना है, ये भी आप याद रखना, ठीक है। आए थे हरि भजन को ओटन लगे कपास, लोकोक्त का क्या अर्थ है, तो उच्च लक्ष्य के लिए चलना और निम्न कार्य करने लगना, ठीक है। उच्च लक्ष्य के लिए चलना और निम्न कार्य करने लगना, ये होता है आए थे हरिभजन को ओटन लगे कपास। कहाँ कि आप कंपनी खड़ा करने जा रहे थे, कहाँ वहीं आपको दस हज़ार रुपये चपरासी की नौकरी मिल गई तो आप वो करने लगे, तो ये क्या हो गया, ये यही हो गया कि आए थे यहाँ कंपनी खड़ा करने और फिर यहाँ पे चपरासी की नौकरी कर रहे हैं, तो ये उच्च लक्ष्य को लेकर चलना और फिर निम्न कार्य करना, यही हो जाएगा, ठीक है, इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न हमारा है, उस डाली पर एक तोता बैठा है, वाक्य प्रयुक्त काल पहचानिए, ठीक है। इसमें काल पूछ रहा है कि उस डाली पर एक तोता बैठा है, तो ये क्या है, पूर्ण रूप से वर्तमान काल है, ठीक है, वर्तमान काल है। हमने काल के विषय में आपको चर्चा की थी इसके पहले जितने वीडियो सब में कि काल कितने प्रकार के होते हैं, तीन प्रकार के। वर्तमान काल की अगर बात करें तो ये खुद अपने आप में कितने प्रकार का होता है, पांच प्रकार का, ठीक है। वर्तमान काल कितने प्रकार का होता है, पांच प्रकार का। इसमें पहला होता है सामान्य वर्तमान काल, ठीक है, जहाँ पे समय का कोई ज्ञान ना हो, ठीक है, बस काम हो। जैसे अध्यापक पढ़ाता है, कब पढ़ाता है, सुबह पढ़ाता है, शाम पढ़ाता है, ठीक, दोपहर में पढ़ाता है, कोई ज्ञान नहीं है, तो ये क्या हो जाएगा, सामान्य वर्तमान। जैसे बच्चे पढ़ते हैं तो समय का हमें ज्ञान है नहीं है। जब हमें किसी ऐसे वाक्य में समय का ज्ञान ना हो, पता चले कि वो वर्तमान का है, तो उसको हम कहीं से ना के सामान्य वर्तमान काल में डाल देते हैं। पूर्ण वर्तमान काल होता है जहाँ पर वर्तमान काल का कोई कार्य पूरा होने का प्रतीत हो तो पूरा हो हो चुका हो, ठीक है, तो अब पूर्ण वर्तमान काल होता है। जैसे पिताजी टहल कर आ गए हैं, तो ये काम क्या हो, पूरा हो गया, ठीक है। अगर आप हमसे पूछेंगे कि कब आए तो हम आपको बताएंगे नौ बजे आए हैं, ठीक है। ये अगर पूछे कि कितने मिनट पे, तो बताएंगे नौ बज के पंद्रह मिनट पे आए हैं। तो यहाँ पे समय का ज्ञान है, ठीक है, लेकिन सामान्य में होता समय का ज्ञान नहीं होता। और इसी प्रकार होता है अपूर्ण या तात्कालिक वर्तमान काल। जैसे अध्यापक पढ़ा रहा है, ठीक है, तो यहाँ क्या है, उसके पढ़ाने का कार्य जारी है, उसके पढ़ाने का कार्य जारी है, तो हो जाएगा अपूर्ण या तात्कालिक वर्तमान काल। संदिग्ध वर्तमान काल, ठीक है, संदिग्ध में संदेह होता है, जैसे पिताजी बगीचे में टहलते होंगे। जैसे अब हमारा मन कर रहा है कि जाके पत्ती खेलें, ताश खेलें या कुछ भी खेलें, क्रिकेट खेलें, तो गर्मी के दिन में आदमी नॉर्मली बाग नहीं जाता है, तो हम संदेह कर रहे हैं कि वहाँ जाना उचित नहीं होगा क्योंकि हो सकता है कि पिताजी बाग में टहलते होंगे, ठीक है, तो हमारा संदेह है तो इसलिए हम उधर नहीं जा रहे हैं। संभाव्य वर्तमान काल, तो संभाव्य वर्तमान काल में संभावना प्रकट की जाती है, जहाँ पर वर्तमान काल में किसी काल के अभी अभी पूरा होने की संभावना हो, ठीक है, पूरा होने की संभावना हो, वहाँ पे क्या होगा, संभाव वर्तमान काल हो। जैसे लगता है पिताजी टहल कर आ गए हैं, तो यहाँ क्या है, संभाव वर्तमान काल। तो हमने वर्तमान काल के पांचों भेद के बारे में आपको डिटेल से बता दिया, आप इसको रिवाइज कर लीजिए क्योंकि काल से चार से तीन से चार क्वेश्चन बराबर पूछे जा रहे हैं, तो इसलिए आपको ये टॉपिक अच्छे से तैयार होना चाहिए, ठीक है। और बाकी भूतकाल छः प्रकार का होता है, भविष्यकाल तीन प्रकार का होता है, ये भी आप याद रखना, ठीक है। अगला प्रश्न है, किस वर्ष से लेखक और उनकी कृति के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया जा रहा है? यहाँ पूछ रहा है किस वर्ष से दिया जा रहा है, तो ये उन्नीस सौ पचपन से दिया जा रहा है। अगर पूछा जाए, अगर यहीं से और क्वेश्चन बना दे कि पहला साहित्य अकादमी पुरस्कार किसको दिया गया, ठीक है, तो ये दिया गया श्री माखन लाल चतुर्वेदी को, ठीक है, श्री माखन लाल चतुर्वेदी को पहला साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया उन्नीस सौ पचपन में। तो उनकी रचना क्या थी? उनकी रचना थी हिम तरंगड़ी, ठीक है, उनकी रचना क्या थी? हिम तरंगड़ी। हमारा अगला प्रश्न है कि सुबह से चिड़िया चहचहाने लगती हैं, प्रयुक्त में काल बताइए। सुबह से चिड़िया चहचहाने लगती हैं तो इसमें सामान्य वर्तमान काल है, ठीक है। सुबह से चिड़िया चहचहाने लगती हैं तो ये कौन सा है? ये सामान्य वर्तमान काल है, ठीक है। तो इस प्रकार हमारा क्या हो गया ये टेस्ट। अच्छा, अभी और क्वेश्चन है, चीनी, मद्रासी, बिहारी आदि शब्द कौन सा विशेषण है? ये पूछ रहा है कि इस शब्द में कौन सा विशेषण है। तो चीनी, तो ये किस चीज को दिखा रहा है? स्थान को। मद्रासी मतलब बता रहे हैं मद्रास के हैं, बिहारी मतलब बिहार के। ये किसका बोध करा रहे हैं? स्थान का बोध करा रहे हैं, तो ये स्थान बोधक विशेषण है, ठीक है, ये स्थान बोधक विशेषण है। इस प्रकार आज आप लोगों ने जो टेस्ट दिया था उसकी एक विस्तृत, ठीक है, व्याख्या हो गई, ठीक है। और ये व्यवस्था काफ़ी बैलेंस व्याख्या थी, मैंने बहुत ज़्यादा कुछ बताने की कोशिश नहीं की, लेकिन इतना बताया कि जिससे आप परीक्षा में अच्छे नंबर ला सके, ठीक है। यहाँ पे मैंने अपना ज्ञानवर्धन की कोशिश नहीं की है, पर जितनी ज़रूरी उतनी बातें आपको बताई है। दोस्तों आपसे निवेदन है कि हाथ जोड़ के निवेदन है कि आप हमारे पुराने वीडियो को भी पूरा देखें, ठीक है, क्योंकि वहाँ से मैंने जिस जितनी वीडियो को अभी तक एक्सप्लेन किया है सब एक दूसरे से कोरिलेट करते हैं। आप ये वीडियो देखेंगे, इससे पहले वाला देखेंगे तो आपको इसमें संबंध दिखाई पड़ेगा, ठीक है। आप अपना पढ़ाई कीजिए, इसलिए मैं केवल दिन भर में एक टेस्ट कराता हूँ एक टॉपिक का, और फिर उसकी व्याख्या करता हूँ, जिससे आपको दिन भर में पढ़ने का टाइम मिल जाए, ठीक है। पच्चीस क्वेश्चन का टेस्ट एक दिन में देने का मतलब हो गया हफ्ते में आप डेढ़ सौ क्वेश्चन दे रहे हैं और डेढ़ सौ क्वेश्चन का ही से एक अच्छा पेपर आता है, तो हफ्ते में आपका एक पूरे पेपर का टेस्ट हो जाता है। तो आप लोग अच्छे से पढ़िए, ठीक है। बहुत टेस्ट देने की जरूरत नहीं है, एक टेस्ट दीजिए और उसकी व्याख्या देखिए और अपने आपको जज करिए कहाँ पे हैं, और लगातार पढ़ाई करते रहिए, आपके नंबर बेसिकली अच्छे आएंगे ही, ठीक है। तो इस प्रकार आज हम आप लोग से विदा लेते हैं। आप इस वीडियो को शेयर करिएगा, निवेदन है आप सबसे, और अपने दोस्तों को भी टेस्ट में जोड़ने की कोशिश कीजिए, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग टेस्ट दे। वहाँ भी, भी एक प्रतिस्पर्धा जो हो, एक अच्छी प्रतिस्पर्धा हो, जहाँ पे आपको पता चले कि आप हज़ार, दो हज़ार, दस हज़ार में कहाँ स्टैंड कर रहे हैं। तो अपने दोस्तों को, अच्छे दोस्तों को जोड़ते रहिए, हम इसी प्रकार आपका टेस्ट कराते रहेंगे। आपसे विदा लेते हैं। जय हिंद, जय भारत।